आज बनाते हैं शाही मटन कोरमा की रेसिपी। बहुत ही रिच और मज़ेदार सी रेसिपी है और घर के सिंपल मसालों और चीज़ों से आप बहुत ही शानदार और शाही रेसिपी बनाकर रेडी कर सकते हैं। तो चलें इस रेसिपी को बनाते हैं। इसके लिए पहले लेंगे एक किलो मटन। ये मटन को मैंने बोन्स और फैट के साथ लिया हुआ है। आप चाहें तो इसे बोनलेस मटन के साथ भी बना सकते हैं। इसे अब मैरिनेट करने के लिए पहले इसमें डालेंगे 400 ग्राम दही। ये करीब दो कप दही है। दो बड़े चम्मच भरकर इसमें डालना है लहसुन का पेस्ट। अदरक को हम जूलियन कट करके डालेंगे। इस तरह इसके पतले लंबे पीसेस बनाकर डालेंगे। खड़े मसालों में लेंगे दो काली बड़ी इलायची, छः से सात लौंग है, चार से पाँच डालेंगे हरी इलायची। अब पाउडर मसालों में लेना है एक बड़ा चम्मच भरकर ज़ीरे का पाउडर, दो बड़े चम्मच भरकर जाएगा इसमें धनिया का पाउडर, आधा चम्मच डाल लेते हैं हल्दी का पाउडर, एक बड़ा चम्मच भरकर डालेंगे कश्मीरी लाल मिर्चों का पाउडर। कलर बहुत अच्छा आ जाएगा इससे कोरमे में। और तीखेपन के लिए डाल लेते हैं एक बड़ा चम्मच भरकर तीखी वाली लाल मिर्चों का पाउडर। अब कोरमे के लिए बना लेते हैं एक खुशबूदार मसाला। इसके लिए लेंगे एक स्टार फूल, छोटा सा टुकड़ा है जायफल का, एक पीस है जावित्री का, तीन इसमें है हरी इलायची और एक टुकड़ा ले लेना है दालचीनी का। ये खड़े मसालों को दरदरा सा कूट लेंगे। काफ़ी थोड़ा सा मसाला है इसलिए हम कूट लेते हैं इसे दरदरा सा। ये जो मसाला है इसमें से आधा मसाला हम यहाँ डाल देंगे और आधा मसाला हम बाद में डालेंगे। एक चौथाई कप इसमें डाल लेते हैं घी और एक चौथाई कप डाल लेंगे इसमें तेल। ये तली हुई प्याज का तेल है। अगर आप चर्बी हटाकर मटन ले रहे हैं तो तेल की क्वांटिटी ज़्यादा कर सकते हैं। अब बस सारी चीज़ों को मिक्स करना है। नमक रह गया है, नमक भी डाल देते हैं मटन के हिसाब का। अब अच्छी तरह से सारी चीज़ों को मिक्स कर लेते हैं। इसे रख लेंगे एकदम लो फ्लेम पर और ढक देंगे इसे और 40 से 45 मिनट के लिए इसे एकदम लो फ्लेम पर हमें दम पर पकाना है। इसमें पानी हम बिल्कुल नहीं डालेंगे। दही काफ़ी सारा है इसमें और मटन का पानी भी छूटेगा। इसी पानी में ये पककर एकदम सॉफ्ट हो जाएगा। मटन करीब 90% तक पक जाए तब तक हम इसे पका लेंगे और फिर ढक्कन हटा लेते हैं। मटन में काफ़ी सारा पानी अभी भी है इसलिए मैं इसमें पानी नहीं ऐड कर रही हूँ। अगर मटन का पानी सूख जाए तो आप इसमें थोड़ा पानी ऐड कर सकते हैं। ये तली हुई प्याज अब लेना है जो है तीन मीडियम साइज़ की। इसे हाथों से इस तरह से क्रश कर लेंगे। तली हुई प्याज को क्रश करके डालने से कोरमा एकदम दानेदार बनकर रेडी होगा। साथ ही इसके मैं थोड़ा सा खोआ डाल रही हूँ, करीब दो बड़े चम्मच भरकर। इससे कोरमा जायके में और शानदार और रिच बनकर रेडी होगा। अब लो फ्लेम पर ही हल्के हाथों से सारी चीज़ों को मिक्स कर लेंगे। अच्छी तरह से प्याज और खोआ जब मिक्स हो जाए मसालों के साथ, तब हम इसमें थोड़ा सा पानी ऐड कर लेंगे। जितना पतला आपको कोरमा चाहिए उस हिसाब से आप इसमें पानी डाल सकते हैं। अब इसे ढक कर फिर से 10 मिनट के लिए पका लेंगे दम पर, ताकि तली हुई प्याज और खोआ अच्छी तरह से दानेदार हो जाए कोरमे में मिलकर।
ढक्कन हटाने के बाद हम वही बचा हुआ आधा मसाला इसमें डाल देते हैं जिसे हमने कोरमे के लिए रेडी किया था। मैं कोरमे को मसालों की खुशबू के साथ ही तैयार कर रही हूँ। आप चाहें तो इसमें थोड़ा सा Kewra water भी ऐड कर सकते हैं। बस लो टू मीडियम फ्लेम पर फिर से इसे चलाते हुए दो से तीन मिनट के लिए पका लेते हैं। फ्लेम को बंद कर देंगे और ये शाही मटन कोरमा बनकर रेडी हो गया है। पराठा, रोटी, नान, कुलचा के साथ इसे सर्व कर लीजिए। बहुत ही रिच और बेहतरीन जायके का ये कोरमा बनकर रेडी होता है।